मेरे प्रिय व्यूअर्स, रेल सेवा आचरण नियम 1966 के इस वीडियो सीरीज में आज हम लोग पार्ट तीन को देखेंगे, जिसमें नियम चार से बारह तक का व्याख्या किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आप सभी हमसे जरूर जुड़ जाए ताकि आपको आगे भी वीडियो मिलती रहे। नियम चार, सरकारी प्रश्रय प्राप्त कंपनी या फर्म में नौकरी। कोई भी रेल कर्मचारी परिवार के सदस्यों को ऐसी किसी कंपनी में नौकरी की अनुमति नहीं देगा जिस कंपनी का कारोबार railway के साथ चल रहा हो। यदि अपनी योग्यता से चयन हुआ हो तो भी ग्रुप ए अधिकारियों को पहले अनुमति लेनी होगी तथा अन्य कर्मचारियों को railway को सूचित करना होगा। नियम पाँच, राजनीति और चुनाव में भाग लेना। सभी रेल कर्मचारी को किसी भी राजनीतिक दलों से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से संबंध रखने, पार्टी के लिए चंदा इकट्ठा करने या प्रचार करने से मना किया गया है। परिवार का कोई सदस्य राजनीतिक गतिविधियों में शामिल हो तो railway को सूचित करना आवश्यक है। रेल कर्मचारियों को वोट देने का अधिकार है, लेकिन उसे गोपनीय रखेगा। मान्यता प्राप्त यूनियन के चुनाव में भाग लेने पर रोक नहीं है। नियम छह, एसोसिएशन या यूनियन में शामिल होना। कोई भी रेल कर्मचारी ऐसे यूनियन या संघ में भाग नहीं लेगा जिसकी गतिविधियां राष्ट्रविरोधी हो या जिसे न्यायालय द्वारा प्रतिबंधित किया गया हो, जैसे जमायत ए इस्लामी, सिमी आदि। आर बी ई सम एक सौ दो बटा तिरानवे। नियम सात, प्रदर्शन। कोई भी रेल कर्मचारी प्रदर्शन या जुलूस में भाग नहीं लेगा जो लोक व्यवस्था के खिलाफ हो, राज्य की सुरक्षा के विरुद्ध हो, न्यायालय की अवमानना तथा मित्र राष्ट्रों के विरोध में हो। नियम आठ, प्रेस या दूसरी मीडिया से संबंध। सरकार से पहले मंजूरी लिए बिना कोई भी रेल कर्मचारी किसी समाचार पत्र या पत्रिकाओं का संचालन, संपादन या प्रबंध नहीं करेगा। जिस कर्मचारी का सरकारी कार्य यथार्थ रूप में कोई पुस्तक प्रकाशित करवाना या पब्लिक मीडिया में भाग लेना हो, उसे छूट है। ऐसा करते हुए वह हर समय यह स्पष्ट करेगा कि वह जो विचार प्रकट कर रहा है वे उसके अपने हैं, सरकार के नहीं। नियम नौ, सरकार की आलोचना। कोई भी रेल कर्मचारी अपने नाम से या गुमनाम से सरकार की नीतियों एवं कार्य पद्धतियों की आलोचना लेख या पत्र द्वारा सार्वजनिक तौर पर नहीं करेगा। साथ ही रेडियो प्रसारण या किसी इलेक्ट्रॉनिक संचार माध्यम से भी कोई ऐसा वक्तव्य नहीं देगा जिससे कि केंद्र एवं राज्य अन्य देशों के सरकारों के बीच तनाव पैदा हो। नियम दस, कमेटी या किसी अन्य प्राधिकारी के समक्ष गवाही बिना पूर्वानुमति के किसी समिति या व्यक्ति के समक्ष गवाही या साक्ष्य देना वर्जित।
जहां कहीं ऐसी अनुमति प्रदान की गई हो, वहां रेल सेवक ऐसी गवाही या साक्ष्य देने के क्रम में सरकार की नीति एवं कार्यप्रणाली की आलोचना नहीं करेगा। सरकार द्वारा गठित जांच, न्यायिक जांच एवं विभागीय जांच में गवाही देने के लिए अनुमति लेना अनिवार्य नहीं है। नियम 11। सरकारी सूचना का संप्रेषण। अनधिकृत रूप से सूचना देना वर्जित है। सूचना अधिकार नियम 2005 के तहत अनुमेय सूचना दिया जा सकता है। एसीएस नाम सत्तानवे दिनांक 21 फरवरी 2006। नियम 12। चंदा इकट्ठा करना। बिना पूर्वानुमति के चंदा इकट्ठा करना या धन का संग्रह करना मना है। किसी धार्मिक त्योहार के आयोजन पर विशिष्ट शर्तों पर महाप्रबंधक केवल स्वैच्छिक तौर पर बिना किसी दबाव के चंदा इकट्ठा करने की अनुमति दे सकते हैं।